बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम सातवीं क्लास के विज्ञान के आकलन कार्यपत्रक संख्या सात को पढ़ेंगे। यह सोलह नवंबर के लिए आपका है। सबसे पहले आप अपना नाम और अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। वर्कशीट में आपके सामने दस प्रश्न होंगे। हर प्रश्न एक नंबर का है। टोटल दस नंबर के प्रश्न हैं। हर प्रश्न में आप देखेंगे चार विकल्प हैं। जो विकल्प सही होगा उस विकल्प के सामने वाले गोले को आपको काला करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए पहले प्रश्न पर चलते हैं। पहला प्रश्न है कि मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? तो आपका थर्ड क्वेश्चन सही है, यानी यकृत। ये गोले को आप काला करेंगे। दूसरा प्रश्न है, मांसल पेशी अंग जो लार के साथ भोजन मिलाने में मदद करता है तो वह है जीभ, यानी दूसरा आपका सही है, विकल्प नंबर सेकंड सही है। तीसरा है, पाचन नलिका का कौन सा भाग जीवाणुओं को मारने में शामिल होता है? तो आमाशय। चौथा आपका सही है, तो तीसरे का चौथा सही है। इस फोर्थ विकल्प के सामने गोले को काला करेंगे। अब प्रश्न नंबर पाँच चार पर आते हैं। तो दांतों का उपयोग काटने के लिए किया जाता है, तो कौन से देखिए आप दांत हैं, कृंतक, रदनक, अग्रचर्वणक और चर्वणक। तो कृंतक, जो कृंतक दांत होते हैं इनका काटने में प्रयोग होता है, तो यानी पहला विकल्प आपका सत्य है। पांचवें प्रश्न पर आते हैं, अपचित भोजन से जल मुख्य रूप से बृहदांत्र से अवशोषित होता है, यानी पहला विकल्प आपका सत्य है, उसके सामने वाले गोले को आप काला करेंगे। छठे प्रश्न पर आते हैं, वसा, तीसरा यानी का पूर्ण पाचन क्षुद्रांत में होता है, किसका? वसा का। तो यहाँ पर आपका तीसरा जो थर्ड विकल्प है, थर्ड वो सत्य है। सातवें विकल्प पर आते हैं, तो सातवें में प्रश्न है कि में अस्थायी रूप से पित्तरस का भंडारण होता है। तो देखिए पित्तरस का भंडारण कहाँ पर होता है? यकृत में होता है। आपका यकृत सही जो विकल्प है तीसरा वो सही है। आठवां प्रश्न है, अमीबा अपने भोजन को खाद्य धानी में पचाता है, यानी पहला जो है यह आपका सही विकल्प है, इसमें पचाता है। केंद्रक गलत है, पद, पादाभ गलत है, इनमें से कोई नहीं। तो फर्स्ट आठवें का जो पहला विकल्प सत्य है। नौवां प्रश्न है, छोटी आंत की आंतरिक भित्ति उंगली के समान उभरी हुई संरचनाएं होती हैं जिन्हें कहते हैं।
अब देखिए, आमाशय नहीं, मुख गुहा नहीं, बढ़िया। चौथा, नाइन्थ प्रश्न का चौथा जो विकल्प है, यानी रसांकुर उन्हें कहते हैं, यह सत्य है। प्रश्न नंबर दस पर आते हैं। घास को बहुत तेजी से निगलते हैं और इसे नामक कक्ष में जमा करते हैं। तो कौन? देखिए, जो रूमिनेट्स जानवर होते हैं, यानी जो जुगाली करने वाले जानवर होते हैं, घास को बहुत तेजी से, जैसे गाय भैंस होती है, निगलते हैं और इसे रूमेन नामक कक्षा में जमा करते हैं और बाद में जब ये बैठते हैं तो वहाँ से निकाल करके इनको जैसे जुगाली करते हैं, यानी आराम से उनको पचाते हैं। तो ये छात्रों, आपके सातवीं क्लास का जो विज्ञान है, जिसमें मानव का जो जीव पाचन तंत्र है, उसमें मानव और जीवों के पाचन तंत्र के बारे में दिया गया है, तो वहीं से यह प्रश्न बने हुए हैं। इन्हें आप करके अपने कक्षा अध्यापक या विषय अध्यापक के साथ शेयर करें और वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.